है दोस्तों नमस्कार आप सभी का एक बार फिर से और के इजुकेशन यूट्यूब चैनल पर स्वागत है दोस्तों अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो अब तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें दूसरो तो इसके पहले हम पढ़े हैं कि adjective class का प्रयूग करके कैसे हम complex sentence बनाते हैं और इसके पहले हम यह पढ़े हैं कि noun class का प्रयूग करके कैसे complex sentence बनाते हैं दोस्तों जो हमारा sub-ordied class होता है वो तीन प्रकार का होता है noun class, adjective class और adverb class तो दो हम पढ़ चुके हैं और आज हम पढ़ेंगे कि एड़र क्लाज का प्रयुग करगी कैसे हम complex sentence बनाते हैं तो दोस्तों यह जानी आप कि जो एड़र क्लाज होता है वो निम्म चीजे को सो करता है जो मैं लिखा हूँ ना time, place, region, condition, comparison, contrast, result, purpose तथा manner यह सारी चीजे सो करता है तो हम क्या करेंगे इनका यहां पर मतलब यह लिखने का essence है कि time सो करने वाले conjunction अलग है place, region यह जितना मैं चीजे लिखा हूँ इन सबका अलग-अलग conjunction है और एड़र क्लाज यह सारी चीजे सो करेगा इक मिन्से है कि जो एड़र क्लाज होगा वो time, place, region, condition, comparison, contrast, region, result, purpose, manner सो करेगा जब यह चीज सो करेगा तो इससे सम्मन ही जो conjunction हैं उनका प्रयोग करके हम बराते हैं complex sentence ठीक दोस्तों चलिए देखते हैं दोस्तों मेरे पास एकजावे पूछेगा एक उस question है उनको लेकर क्या आता हूँ आपके लिए देखिए question यह है कि I will return I will return मैं वापस आउंगा do not go till then go till then I will return मैं वापस आउंगा do not go till then तब तक जाना नहीं ठीक दोस्तों ना do not go till then तब तक जाना नहीं हम से यह देखिए आपो nice वी यह से क्या go कर ना तो तो क्यास्व कर रहा है था कि ऩा स्लत वो कर रहे लक्यांजब तब जब टाइम सो कर रहा है तो आपको याद होगा जब मैं complex sentence start किया सब्सें पताना इससमें बताया था आपको जो को every sentence होते है ऊपर उस ऐ एक principle class होता है और कम सक 550 suboriented class होता है और subordinate class कैसे बनता है वो बiliansथा sub audiator conjunction लगने से यह कि subordinator class से पहले sub olduğuchi konjunctions आते हैं और चो сигновAPP कंजंचिन क्या क्या होते दोस्तों मैं आपको बता चुका हूँ आप dalla वाला मीरू देखिए आप और आप अगर नोट देखें तो आप उस कॉंपी को खोलिए उस पेस को खोलिए और फिस को देखिए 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 दोस्ते हाँ पर यहां पर आई वी रिटर्न दू नाट गो तिल देन टाइम सो का दाया ना इसको मैं ऐसे बनाएंगे दोन्ट यहां चाहिए दून नाट दून्ट गो मत जाना अंटिल में जब तक आई रिटर्न मैं रिटर्न नहीं हो जाता हूँ डोन्ट गो मत जाना अंटिल जब तक आई रिटर्न में वापस नहीं आ जाता हूँ तो उसमें हाँ पर जो अंटिल है यह सेंस निकालेगा जब तक की नहीं जब तक की नहीं दोस्तों आपको बता चुका हूं हर एक सेंटेस का रूल होता है लेकिन रूल आप लगाईए पहले आप इसको हिंदी मार्थ निकाल लेजिए जब आप हिंदी मार्थ निकाल लेंगे तो आपके लिए और आसान हो जाएगा इस सारी चीजे तो आइविल रिटर्न में वापस आँगा डोंट अगो तिल दें तब तक जाना नहीं तो डोंट अगो मत जाना अंटिल जब तक की नहीं मैं रिटर्न हो जाता हूं चुना दोस्तों आप इसको ऐसे बनाएंगे और देखे दूसरा उसरा पूछा हुआ है वाक केरफुली यू मे फाल डाउन वाक केरफुली यू मे फाल डाउन आराम से चलो संभल कर चलो यू मे फाल डाउन तुम गिर सकते हो तोस्तों एक नट क्या सो कर रहा है यह सो कर रहा है आपका मैनर तो मैनर कहां है मैनर यहां है तो मैनर जब हो कर रहा है है तो हम क्या करेंगे मैने टेक ल जो इच्टिपाल करेंगे तो यह जायेगा वाक क्यार्फूली समस्द कर चलो ही डियागा वाग सग्यार फुली स्ट मने कहीं ऐसा नहों की पिर यह सौरी यह मेंना नहीं हो दोस्तों यह परपरस के तैसरे लेंगे और वाग क्यार फुली शंभादारी प्रॉल्बन्वर्व कलो या संभिल कर चलो लेश्ट मने कहीं हो तूंकि यू ठीक न तो दोस्तों चाब लेश्ट आ जायेगा आप शूट का प्रयूब कर लेना यू शूट वाल डाउन तो अब यहां देखेंगे कि यहां पर शूट क्यूं आ गया हाँ दोस्तो सुट क्यों आ गया क्योंकि यहाँ पर जब कंजक्शन लेश्ट आ जाता है न उसके साथ हम वार्व सुट का इस्तिमाल करते हैं इसलिए हमें मेहटागर के सुट लिख दिया ठी दोस्तो न जब यह और देखते हैं तीसरा पुछा हुए अब यहाँ नी रहता है nobody lives there, वहाँ कोई नहीं रहता है, फिर उसको न, अब यहाँ देखिए, क्या सूब कर रहा है, यह सूब कर रहा है, प्लेस न, जब प्लेस सूब करेगा, था हम क्या गरेंगे, प्लेस वाले, जो कंजंग्सन उसका इस्तिमाल करेंगे, तो, शेली देखते हैं, he lives at some place, अब यहाँ जो कंजंग्सन होगा, वो वेर होगा, वेर, nobody lives, जहाँ पर कोई नहीं रहता है, फिर दोस्तों न, यह हमारा कंजंग्सन मन गया, यहाँ पर वेर, क्योंकि फ्लेस हो कर रहा है, प्लेस हो करने वाले, जो कंजंग्सन वेर, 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 उसमें इस्ति करते हैं, ठीक न, जड़िया भी चलते हैं, फिर पुछा हुआ है, एक और क्वेस्टन, ही इस पूर, ही इस नोट, डिस अनेस्ट, वह पूर है, डिस अनेस्ट नहीं है, यहाँ जो कंटरिक्शन है, कंट्रास्ट है, तो कंट्रास्ट जब है, हमका कंट्रास्ट वाले कंजंक्शन पर लेकर आएंगे, दो या आल्दो में इसको यह, तो इसको हमके क्या लिखें, यहाँ पर आल्दो, आल्दो मन यद्दब यह, ही इस पूर, वह गरीब है, कॉमा, ही इस नोट, डिस ओनेस्ट, वह दिस ओनेस नहीं है, दोस्तों जो, अब यहाँ पर आपको, जो दोस्त इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो यह थोड़ा सा दिक्कत होगा, तो क्या करें, जितना मैं सेंथेस्ट वीडियो बनाया हूं, इस पेसली, कॉम्प्लेक्स सेंटेंस के लिए, तो आप वहाँ पर जा हैं, दो आलदो, ठीक ना, तो उसमें किसी युप का लिखेंग यां, आलदो मान यदब, ही इस पूर और गरीब है, और ही इस डिसा, ही इस नोट डिसानेस्ट, वह बिल्मान नहीं है, ठीक ना, और देखते हैं, वार्ख हाड, देन यू वील सक्सीड, दो, यहां पर देखेंगे, यह क्या तुकर रहा है, उस ती इसट उस कर रहा है वह सो कर रहा है, सर्थ, work hard करो, work hard, then you will succeed, तब तुम सफर होगे, यानि कि सर्थ है, आपको सपर होना है तो आपको work hard करना है, यहां नहीं करोगे यहां इसको ऐसे भी लिख सकते हो इफ यहां पर इफ कंज्यक्शन आएगा इफ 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 है यू डोंट वर्क हावड कॉमा यू विल नॉट सक्सी तू सफल नहीं होगे ठीक दोस्तों ना चलिए और देखते हैं दटी इज वेरी हॉट आई के नॉट द्रेंक इट टी क्या है बहुत हाड है और मैं इसको पी नहीं सकता दोस्तों या देखिए टी बहुत हाड है मैं इसको पी नहीं सकता अब इसमें देखिए क्या है क्या करेंगे हाँ पर रिजन के लिए को इस्तिमाल करेंगे हम I cannot drink tea I cannot drink दोस्तों है हाप इत का प्रेवा हुआ है ना तो पहले में इत का प्रेव नहीं करेंगे क्यूंकि इसके लिए नाउन आया हुआ है कि इस के वरी फोर के दोस्तों अब इसको अराम से करें अपने रहे Creating खिर दोस्तों अब इसे अराम से वीडियोव पहुझ और जो करें अराम से इसको नोट कर लें मेरे साथ आप बने रहें है तो तो मैं आपको यहीं परियास से ही है कि THEM तक आपको मैं अशिंगा एक्सिम नंबर इंग्ल्स में कैसे आए इसके लिए मैं काफी प्रियास कर रहा हूं ताकि आप का बोड एक्जाम महतर जाए आप मैंसम नंबर कर आप आउ इस रहा है उस और example है हमारे पास उसको भी हन करवा देते हैं और भी देखते हैं दोस्तो He waited for his brother He waited till he arrived, till his arrival He waited till his arrival दोस्तो हम इसको हिंदी मर्थ निकार लें आप समय क्या चुका हूं कि यह बहुत आसान हो जाएगा He waited for his brother वो अपने भाई का इंतजार किया He waited till his arrival वो उसके arrival तक उसके आगमन तक इंतजार किया ठीक दोस्तो न तो यह क्या करेंगे हम यह दिखेंगे यह क्या पता रहा है तो wait करने की बाद पता रहा है यह time की so कर रहा है जब time so कर रहा है था हम क्या करेंगे हाँ पर ऐसा लिखेंगे He waited his brother for his brother until until में जब तक की नहीं He arrived वा आ जागे